हेलो दोस्तो आप देख सकते हैं कितनी भारी संख्या में हार्याणा पंजाब के जो किसान है चंडीगड में एक्तरित हुए हैं और वो राज्ययपाल को गवर्नर को अपना विग्यापन सोपने के लिए इधर कठा हुए हैं भारीत आदात में किसान यहां पे आये हुए हैं और वो चंडिगड में प्रवेश करना चाते हैं, लेकिन सरकार की तरफ से भी पुलिस प्रशाशन को तैनात किया गया है, बैरिगेटिंग की गई है, ताकि किसानों को चंडिगड में जाने से रोका जा सके, पुलिस प्रशाशन की तरफ से भी बहुत भारी संख्या में जो ह सुरक्षा बल को तैनात किया हुआ है बैरिगेटिंग की गई है और देखिए किस तरह से किसानों के ओपर पानी की बोचारें की गई है यहां पर आप देख सकते हो किस तरह से किसानों के ओपर पानी की जो है बोचारें की जा रही है किसान भी बैरिगेटिंग तोड़ते हु गुवर्नर को ये विज्यापन सोबने के लिए आज सब लोगी कत्रित हुए हैं ये देखे किस तरह से यहां पर बैरिगेटिंग की गई और बैरिगेटिंग के साथ ही भारी संख्या में पुलिस को तैनात किया गया है श्रक्षा बलों को तैनात किया गया है बैरिगेटिंग के आगे खड़े हुए हैं लेकिन किसान भी अपनी जीद पर आड़े हैं उनको भी जाना है गवर्णर तक राजयपाल तक पहुंचना है उनको अपना विगापन देने के लिए लेकिन पुलिश उनको अंदर जाने से रोक रही है आप देख सकते हो वीडियो में आप देख सक वे दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए आगे आपको कुछ और वीडियो दिखाते हैं आज की कि भारी संख्या में देखिए कैसे पानी की पोचारे किसानों के उपर की जा रही हैं लेकिन किसान भी डटे हुए हैं किसानों के एरादे मजबूत हैं और वो डटे हुए हैं देखि किस तरह से और ये बैरिगेटिंग को हटाया जा रहा है किसानों द्वारा ये देखि किस तरह से बैरिगेटिंग को हटाया जा रहा है आप देख सकते हैं वीडियो में किस तरह से बैरिगेटिंग को हटाने की क ब्रृटियों कफेंग कंफिर भनी हुए हैं। आप देख सकते हो आपसि सी टकराह पुसानों पर पपुलीष के वीच में ट्रेक्टर के द्वारा बैरिगेटिंग तोड़ने की कोशिश की जा रही है आप वीडियो में देख सकते हैं वीडियो मेरे साथ बने रही है आगे कुछ और तस्वीर आपको दिखाते हैं पुलीस द्वारा किसानों को रोकने की कोशिश की जा रही है और देखिए इन लगा हैं यहां पर भी देखिए महलाएं भी आई हुई है साथ में महलाएं भी बैरिकेटिंग तोड़ तोड़ दिखाई दे रही हैं यह देख सकते हूं आप वीडियो संपने के लिए धन्यवाद दोस्तों और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना वूलिए इस वीडियो को पहुंजाए धन्यवाद दोस्तों कि कर दो